Dear students, class six A Pact with Sun जो आपकी सप्लीमेंट्री बुक है बेटा, उसका ये लास्ट चैप्टर है स्ट्रेंज wrestling match. स्ट्रेंज क्या होता है? यहाँ पे स्ट्रेंज का क्या मतलब है? मतलब एबनॉर्मल सा, बिल्कुल अजीब तरीके का। Wrestling match जो पहलवान कुश्ती लड़ते हैं, हमने देखा भी होगा, टीवी पे तो देखा ही होगा। तो एक अजीब सा wrestling match, कुश्ती के मैच की ये स्टोरी है। यहाँ इस स्टोरी में हम क्या पढ़ेंगे कि there was a wrestler called Vijay Singh. एक पहलवान था जो कुश्ती लड़ते हैं ना, उनको रेसलर, कुश्ती लड़ने वाला या पहलवान बोलते हैं। उसका नाम था Vijay Singh. A tall man with massive shoulder and muscular arms. एक लंबा आदमी था वो, जिसकी बहुत ही विशाल कंधे थे और मैस्कुलर आर्म्स कौन सी होती हैं, जिस पे मांस बहुत अधिक होता है, बहुत हैवी मोटी बाजू उसकी थी, मसल्स वाले। He towered over others like a giant. Towered मतलब ऊंचा, क्योंकि टावर से बना ना टावर्ड, टावर बहुत ऊंचे ऊंचे होते हैं ना, तो towered over others like a giant. Giant होते दैत्य, राक्षसों की तरह वो दूसरों से बहुत ही लंबा था। Vijay Singh, people said, was a born wrestler and could beat all other wrestlers in the world. जो उसके आसपास के लोग थे वो क्या कहते थे कि जो विजय सिंह है वो जन्म से ही पहलवान है, क्योंकि उसकी हाइट, मसल्स बहुत ज्यादा हैवी है। And could beat all other wrestlers in the world. और वो संसार के सभी पहलवानों को हरा सकता है। This पहलवान had but one shortcoming which often landed him in awkward situation. वो पहलवान था, परंतु उसमें कुछ ऐसी कमी थी जो उसे अधिकतर ऑकवर्ड सिचुएशंस में डाल देती थी। ऑकवर्ड का मतलब भी भद्दा या बुरी परिस्थिति में उन्हें डाल देती थी। He was fond of boasting. Boasting क्या होता है? डींगे मारना। ये आपने एक मुहावरा भी पढ़ा होगा जिसमें कोई अपनी तारीफ को बहुत बुरी तरह से बहुत बढ़ा चढ़ा के अपने बारे में जो बातें करता है, जो पॉसिबल भी ना हो।
One day he was sitting in the market place surrounding by several young mens एक बार क्या हुआ विजय के साथ? वो बाज़ार में बैठा था और यंग मैन्स के से घिरा हुआ था। After drinking many glasses of milk उसने वहाँ बैठे बैठे कई ग्लास दूध पी लिया। मिल्क शॉप थी वहाँ पे, टी शॉप पे मिल्क भी मिलता है ना, देखो कितने सारे ग्लास वो यहाँ पे दूध के पी चुका है। उसके बाद ही जैसे ही दूध पिया, उसने अचानक से प्रोक्लेम्ड प्रोक्लेम्ड मतलब किसी बात को बोलना या घोषणा करना किसी चीज़ की। Why are people afraid of ghost जो लोग हैं, वो भूतों से क्यों डरते हैं? I am not मैं तो नहीं डरता किसी भी भूत से। I wish I met a stout ghost मैं तो चाहता हूँ मैं एक मज़बूत, या क्योंकि वो खुद भी बहुत पहलवान था ना, एक अच्छे विशाल मज़बूत से भूत से मिलूं। I would teach him a lesson और मैं उसे एक पाठ पढ़ाना चाहता हूँ। There were murmurs of ebullience as well as apprehension among the young man तो कुछ लोगों ने क्या कहा वहाँ पे? If you walk alone कुछ लोग मरमर्स कर रहे थे। मरमर्स का मतलब होता है मरमरिंग करना, यानी कि आपस में धीरे धीरे बातचीत करना। कुछ लोग भय से डर रहे थे और कुछ लोग, और उनमें से कुछ लोग अप्रिशिएट करने, यानी कि अप्रीहेंशन अप्रिशिएट से बने कि उसकी प्रशंसा कर रहे थे वो लोग among the young man young mans के बीच। If you walk alone at night through the haunted desert one of them said जो यंग मैन्स थे ना उसके पास बहुत सारे, उनमें से एक ने क्या कहा कि अगर तुम रात को हंटेड डिजर्ट हंटेड डिजर्ट क्या उनके वहाँ पे पास में कोई शिकार करने की रेगिस्तान है, रेगिस्तान के स्थान पर अगर तुम रात को जाओगे you are sure to meet ghost वहाँ पे तुम भूतों से ज़रूर मिलोगे। They roam there freely वो वहाँ आज़ादी पूर्वक घूमते हैं क्योंकि डिजर्ट है। डिजर्ट तो आपने पहले भी पढ़ा एक चैप्टर में। वहाँ पे बहुत लंबा दूर तक सुनसान स्थान होता है जहाँ पे भूत रह सकते Strange shrieks and moans can be heard all over the place.
तो स्ट्रेंज अजीब सी चीखें और कराहने की आवाज़ें can be heard all over the place. वहाँ पे सभी स्थानों पर कराहने की आवाज़ें, चीखने की आवाज़ें सुनाई पड़ती हैं। Travellers have been looted and killed. वहाँ पर जो भी जाता है वो लूट लिया जाता है और मार दिया जाता है। Would you really want to go there? क्या तुम वास्तव में वहाँ जाना चाहते हो? Vijay Singh mighty heart missed a beat or two. जब उसने देखा कि लोग उसे कह रहे हैं वहाँ जाने के लिए, तो विजय सिंह की जो दिल की धड़कनें थी थोड़ा सा रुक गई, धीमी हो गई। Why did he have boast? कि उसने डींगे हाँकी क्यों थी? क्यों वो अपने आप को इतना पहलवान बना के दिखा रहा था वहाँ पे? तो अब तो उस, वो कह चुका था, अब वो सिचुएशन क्रिएट हो गई। तो उसने कहा yes I have heard of haunted desert, मैंने उस भूतिया जगह के बारे में, भूतिया रेगिस्तान के बारे में सुना है। He said nonchalantly, मतलब बिना सोचे समझे उसने कह दिया कि हाँ मैं जाऊँगा। I think it just a fairy tale, ये तो सिर्फ एक कहानियों की तरह है, कल्प, काल्पनिक कहानी की तरह है ये तो। Oh no said one of his admirers, नहीं, उनमें से उसके एक प्रशंसक ने कहा इट्स ट्रू, ये सच्ची कहानी है। This place is ten miles to the west on the road of Jaisalmer. Jaisalmer से वेस्ट साइड में जब आप जाते हो पश्चिम की दिशा में दस मील दूर जंगल है वहाँ पे। The landmark is an ugly black rock, और वो स्थान एक भद्दे से काली पहाड़ी की तरह दिखाई देता है। Like the head of camel, जैसे ऊँट का सर होता है ना, बहुत ऊँचा पहाड़ी की तरह वहाँ पे वो स्थान है। Beyond that there is nothing but sand and wilderness and of course ghost. वहाँ पे सिर्फ उस उससे परे रेत और वीरानगी है, मतलब बिल्कुल अकेली अकेला स्थान है। और वहाँ पर भूतों के सिवा वो सोचते हैं वहाँ भूतों के अलावा और कुछ भी नहीं है। आगे की कहानी बेटा हम नेक्स्ट वीडियो में कल करेंगे।